शारूख खान इंडस्ट्री के बहत बढ़े सूपर स्टार है और उनकी मॉलिवूड में जो जरणी रही है अखिर शारूख खान चिनिनों ने इतनी फिल्मे की है इतना पैसा इंडियन फिल्म इंडस्ट्री को कमा के दिया है बावजुद उसके इस तरह की image क्यों शारुक की बनी है वो कहते हैं कि कहीं बार आप casual way में बहुत कुछ चीजे कह देते हैं और उन चीजों का impact धीरे धीरे आपके career पर होने लगता है आज शारुक खान के career को लेकर जो कुछ भी हो रहा है उसमें कह सकते हैं कि इसका थोड़ा बहुत reason उनका attitude और उनका घमन भी है इनफेक्ट एक बार तो ऐसा हुआ जब शारुक खान एक interview के दौरान ये तक कह दिया कि बॉलिवूड इंडस्ट्री में वो आखरी superstar है उनके बाद कोई भी superstar है ही नहीं शारुक खान से पहले बॉलिवूड इंडस्ट्री में कई सारे superstar आएं राजिश खना साहब आए दिलिप कुमार साहब रहे आमिताब बच्चन रहे लेकिन किसी ने भी इस तरह का attitude या इस तरह का घमन अपनी career या stardum को लेकर नहीं जटाया लेकिन शारुक खान जब अनुपर्म खेर के शो में पहुचे और वहाँ पर अनुपर्म खेर ने उनसे कहा कि कभी आपने मैसूस किया जब ये stardum ये सब नहीं रहेगी तब क्या होगा तो शारुक खान कहते हैं कि ये stardum कहीं नहीं जाएगी क्योंकि मैं ही इस इंडस्ट्री का आखरी सूपर स्टार हूँ जहां शारुक ने ये बात कहके अपने आपको बहुत confident महसूस करवाया वही उन लोगों का क्या या उन actors का क्या जो आगे चलकर शारुक की तरह stardum देखना चाते हैं जब भी कोई इंडस्ट्री में newcomer आता है तो उसे अपना पन चाहिए होता है कि उसके senior उसे साथ लेकर चले और अपना ले लेकिन शारुक के इस तरह के बयानों ने अकसर लोगों को नाराज ही किया है आपको क्या लगता है क्या शारुक के इसी तरह के statements के कारण आज वो मुश्किल में हैं comment section में ज़रूर share करें